Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने वाले हैं champaran handi kathal. इसे बनाने के लिए हमें चाहिए टुकड़ों में कटा हुआ कटहल, तीन प्याज के स्लाइसेस, चार हरी मिर्च, टर्मरिक पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, जीरा काली मिर्च का पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, खड़ा मसाला, अदरक लहसुन का पेस्ट, दो चम्मच नमक, गरम सरसों का तेल डेढ़ चम्मच। अब हमें इन सबको मिक्स करेंगे। इसमें हम डालेंगे एक लहसुन और सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसे अब 10 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। हमें लेना है एक मोटे तले का बर्तन, मैंने कुकर का इस्तेमाल किया है। इसे हम कटहल डालेंगे और अच्छी तरह से पकाएंगे। बीच-बीच में हमें इसे चलाते रहना है। 10 से 15 मिनट तक हमें इसे ऐसे ही पकाना है। ढक देंगे अब हम। देखिए कितने अच्छे से इसका तेल ऊपर आ रहा है, यानी कि मसाला पक, पक रहा है। अब हम इसमें आधा गिलास पानी डालेंगे ताकि कटहल हमारा पक सके, क्योंकि प्याज पानी तो छोड़ता नहीं है, इसके लिए हमें पानी डालना पड़ा अलग से। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। तुम लग रहा है ना चिकन या मटन बन रहा है। अब इसमें डालेंगे कसूरी मेथी और इसे चलाएंगे। बहुत अच्छा कलर आया है। अब हम इसे चावल या रोटी के साथ सर्व करेंगे। बहुत टेस्टी बना है, मुझे तो बहुत स्वाद लगा खाने में। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।